सभी को मेरा नमस्कार। नमस्कार कोलकाता, नमस्कार इंडिया। साथियों, सबसे पहले मेरा नाम sisir kumar nayak और कुछ भी बात बोलने से पहले मैं परमपिता परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहूंगा। मेरी माता पिता को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा, जो आज मेरे पिताजी नहीं है, लेकिन मेरी माँ आज इस शख्सी बना जो उनका बेटा आज DIAMOND बन के दिखाया। तो मैं अपना माता पिता को मैं दिल से नमन करना चाहूंगा। साथ ही साथ मैं नमन करना चाहूंगा safe shop अपॉर्चुनिटी और safe shop अपॉर्चुनिटी की पांचों विजनरी डायरेक्टर, जिनकी सोच की बदौलत आज हमारी आप जैसे हिंदुस्तान की करोड़ों लोग, लाखों लोग आज एकत्रित हो पा रहे, अपनी सफलता की गाथा बता पा रहे। साथ ही साथ मैं धन्यवाद देना चाहूंगा सक्सेस सपोर्ट सिस्टम का महान टॉप लीडरशिप का, जिनकी बदौलत दोस्तों एक आर्मी पर्सन आज आपके सामने DIAMOND बन के घूम रहा है। साथ ही साथ मैं धन्यवाद देना चाहूंगा साथियों मेरी, साथ ही साथ मैं धन्यवाद देना चाहूंगा साथियों मेरी पांच great upline mister Arijit Sarkar sir, mister A R Pal sir, mister N C Biswas sir और मिस्टर नरसी ग्रेवल सर, जिन लोगों की गाइड की गाइड पे चलने के कारण आज मैं यहाँ पे हूं। और साथ ही साथ साथियों मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहूंगा जो आप लोगों ने समय निकाल के आज इस DIAMOND सेलिब्रेशन का शुभ समय पे आज आप लोगों ने आया और आज मेरे को इतना सम्मान देके आज आप लोगों को सम्मान दिया। तो मैं चाहूंगा आप सभी के लिए एक बार दिल से जोरदार तालियां दोस्तों, दिल से जोरदार तालियां। और मैं आप लोगों को दिल से सैल्यूट करता हूं। Thank you all of you, thank you so much. साथियों, सफर की अगर मैं बात करूं, आज DIAMOND बनने का मुझे मौका मिला, लेकिन साथियों इसका पास्ट, इसका शुरुआत कहां से हुआ, कैसे हुआ, मैं जरूर आप लोगों को बताना चाहूंगा। साथियों, मैं वेस्ट बंगाल बांकुड़ा डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला हूं, प्योर गांव का हूं। मेरे पिताजी किसान थे और मैं किसान परिवार से जन्म लेने के बाद साथियों मैंने काम करना शुरुआत किया, पढ़ाई करना, करना शुरुआत किया। परिवार अच्छा था, काफी खेती था, पिताजी काम भी बढ़िया कर रहे थे। साथियों जीवन में अभाव मेरे को कभी भी कुछ भी मिला नहीं है। जिंदगी में अभाव क्या होता है वो मुझे कभी नहीं मिला। लेकिन साथियों इसी बीच दरमियान मैं जब बड़ा हो गया, बड़ा बनने के बाद मैंने उस टाइम आर्मी में जाने का मेरा मन किया और मैंने आर्मी में कभी ट्राई नहीं किया। साथियों मैंने जस्ट देखने के लिए गया और वहीं मेरा सिलेक्ट हो गया और मैं आर्मी में चला गया। आर्मी में नौकरी भी किया, दिल से किया, अपने आप में प्राउड था जो मैं हिंदुस्तान का नंबर वन जॉब कर रहा हूं। और लेकिन साथियों जॉब करते करते जब मेरा दस साल नौकरी हुआ और मेरा पोस्टिंग आता है कहां पे, बेंगलोर में। साथियों बेंगलोर में पोस्टिंग रहने के दौरान आप लोगों ने देखा होगा मेरी रिकॉग्निशन से पहले सोमा मैम का रिकॉग्निशन हुआ। तो संजय पाठक जी मेरा बचपन का दोस्त थे, उनका एक दिन फोन मेरे पास आता है और उन्होंने मेरे को फोन के माध्यम से बताते हैं जो शिशिर जिंदगी बनाने का मौका है, जिंदगी को बदलने की मौका है। लेकिन साथियों 10 साल मुझे नौकरी करते हुए हो चुका था, जिंदगी में सपना मेरी बचपन से था, लेकिन साथियों 10 साल नौकरी करते करते मेरे दिमाग के अंदर जो सपना था ना, वो सपना धीरे धीरे छोटा हो गया था। और जीवन में एक ही विचार चल रहा था, जैसे जिंदगी चल, चल रहा है चलो ऐसे ही जिंदगी काट लेंगे। लेकिन साथियों safe shop बिजनेस के बारे में जब संजय पाठक जी ने मेरे को फोन के माध्यम से बताया, मैं ये नहीं बोलूंगा जो मेरे को सारे कुछ समझ में आ गया, लेकिन साथियों मैंने दो चीज सोचा था। एक तो मैंने अपने आप में क्वेश्चन किया जो ये तो मेरा दोस्त है, ये बोल रहा है जो एक प्रोडक्ट वन टाइम परचेज करने के बाद जीवन बदला जा सकता है। और मैं अपने आप से ये देखा, इस संसार में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो शॉपिंग ना करता हो, लेकिन शॉपिंग तो जरूर करता है। बाहर मार्केट में आप लाखों का शॉपिंग करके देख लो, जिंदगी बदलता नहीं दोस्त, सिर्फ सामान को यूज किया जाता है। यस या नो? लेकिन साथियों संजय पाठक जी ने जब मेरे को बात को बोला, मेरे को लगा यहाँ लॉस नहीं है, अगर प्रोडक्ट शॉपिंग करने से अगर जिंदगी बनाने की बात आए तो एक बार ट्राई जरूर करना चाहिए। यस या नो? साथियों जिस दिन मैंने safe shop बिजनेस को देखा था, जिस दिन मैंने ज्वाइनिंग किया था, उस दिन से मैंने क्या किया था, फोन कॉल के माध्यम से ज्वाइनिंग कर लिया था। लेकिन साथियों काम तो मैंने शुरुआत किया, लेकिन सबके साथ जैसे होता है शुरू में लोग क्या बोलते हैं, ना बोलते हैं। यस या नो? साथियों मेरे को भी लोगों ने ना बोला, लेकिन साथियों वो ना मेरे लिए बहुत बड़ा चीज नहीं था। मैंने को लगा जो ना बोल रहा है कोई बात नहीं, चल जाएगा। लेकिन साथियों इसी बीच दरमियान हमें बेंगलोर में एक फंक्शन देखने का मौका मिला। आज जैसे यहाँ पे हॉल में प्रोग्राम चल रहा है ना, ऐसे ही एक फंक्शन में प्रोग्राम हुआ था। और संजय पाठक जी ने मेरे को अरिजीत सरकार सर के माध्यम से उस बेंगलोर फंक्शन में जाने का, जाने के लिए बताया। और साथियों वो फंक्शन देखने के बाद मेरे को safe shop बिजनेस का पावर पता लगा। और उस फंक्शन में दो, दो चीज मेरे को मोटिवेट किया था। एक तो उस फंक्शन के अंदर एक व्यक्ति ने जब एंट्री कर रहे थे, उस एंट्री के दौरान मैं हैरान हो चुका था, क्योंकि मैं भी आर्मी में नौकरी करता था, वो व्यक्ति भी आर्मी में नौकरी करता था। कभी आर्मी की ड्यूटी करते वक्त वो सज्जन के साथ मेरा मुलाकात होता है। साथियों उनसे जब मेरा मुलाकात हुआ, वहां पे मैंने देखा जो मेरे जैसे फौज का सिपाही राम को फूल और माला के साथ लेके आ रहा है। मैंने उसी टाइम एक मुट्ठी बांधा था, चाहे कुछ भी हो जाए, सिसी जीवन में ये फूल का छिड़काव तेरे को भी जरूरी है। साथियों मैंने उस दिन निर्णय लिया था, यस इस काम को करना है। और वो व्यक्ति कोई और नहीं साथियों, वो है मिस्टर विकास यादव जी का ऑयल काम से मैं मोटिवेट हो चुका था। साथियों दूसरा, जब स्टेज में बात हो रहे थे उस टाइम साथियों हम सबका महागुरु जिसके नाम पे आज मैं कितने भी बताऊं हिंदुस्तान के अंदर डंका की चोट पे बिजनेस चलता है, महागुरु जी मिस्टर नरसिंह ग्रेवाल सर स्टेज में थे।
और महागुरु जी एक बहुत अच्छा काम किया उस दिन। साथियों, वो चेक देखने के बाद मैं मोटिवेट हुआ क्योंकि स्टेज में महागुरु जी उस टाइम मोबाइल में चेक दिखाए होते थे और उन्होंने बोलते थे, देखो मेरे को हर हफ्ता मैं फौज का हविलदार से रिटायर किया और हर हफ्ता मेरे को दो दो लाख रुपया हफ्ता मिलता है। साथियों, महागुरु जी ने एक बात साथ में और कह दिया, बोला किसी भी इंसान को अगर डाउट होता है जो ये दो लाख रुपया आता है कि नहीं आता है, वो आ सकता है और देख सकता है। साथियों, मैं आपको आज बताना चाहूंगा, उस हॉल के अंदर पहला व्यक्ति था sisir kumar nayak, जिसको विश्वास नहीं हुआ था, साला देखने के लिए आया था। और महागुरु जी का चेक मैंने देखा, सर ने बताया, बोला देख ये देख आ रहा है आ रहा है आ रहा है। आठ हफ्ते का लगातार दिखाने के बाद नीचे चला गया, लेकिन सर ने पीछे से एक बात बोल दिया, बोला सारे कुछ देखने के बाद ये दो लाख का चेक वही ले सकता है जो मर्द का बच्चा होगा। साला मैंने कमिटमेंट लिया था, जो चाहे कुछ भी हो जाए, साला बेबी फूड नहीं पिया था, मां का दूध पिया हूं, साला DIAMOND भी बनेंगे और दो लाख का कैपिंग मिलेंगे। आज दोस्त आपके सामने साला DIAMOND बन के घूम रहा हूं, DIAMOND बन के घूम रहा हूं। लेकिन साथियों, ये तो मैंने उस दिन डिसीजन ले लिया था। क्या डिसीजन लेने से जिंदगी बदल जाता है? नहीं। ना जाने कितने लोग सब सब में डिसीजन लेता है, लेकिन साथियों डिसीजन में कायम नहीं रहता है, इसलिए वो पीछे मुड़ के चले जाते हैं। यस या नो? साथियों, safe shop बिजनेस में डिसीजन लेने के बाद, मैंने वो फंक्शन देखने के बाद महागुरु जी ने और एक बात बोला था, ये चेक उसी का आएगा जो हर मीटिंग और ट्रेनिंग लगातार अटेंड करता रहेगा। मैंने एक बात सोचा, फौज में हॉट परेड अटेंड करना पड़ता है, साला दो लाख कभी नहीं आएगा, लेकिन यहां अगर हॉट ट्रेनिंग अटेंड करने से अगर दो लाख आए तो मेरे को बताओ अटेंड करना चाहिए नहीं करना चाहिए? तो साथियों, कुछ दिन बाद महागुरु जी ने बताया, जो शिशिर जिंदगी बदलने का मौका है, एक ट्रेनिंग हो रहा है, जाना चाहेगा? मैं बोला कहां सर? महागुरु जी ने बोला दिशा ट्रेनिंग हो रहा है। साथियों, मेरे पास छुट्टी नहीं था, लेकिन बोला जाता ना किसी भी प्रॉब्लम में पड़ जाओ, सीधा आप अपना अपलाइन को बताओ, सारे समस्या का समाधान हो जाते हैं। यस या नो? मैंने महागुरु जी को बताया, उन्होंने बताया कोई बात नहीं टाइगर, कुछ बीमारी का नाम ले ले, छुट्टी पास करा ले और जो है सिम निकाल के रख देना, ट्रेनिंग करके वापस चला जाना। साथियों, मैं चला गया राजस्थान जयपुर। साथियों, उस दिशा ट्रेनिंग अटेंड करने के बाद वही महागुरु जी मिस्टर नरसिंह ग्रेवाल सर मेरे को पूछते हैं, बोला शिशिर बता ट्रेनिंग में मजा आया? मैं बोला महागुरु जी मजा मुजा के बाद छोड़ दो, आज के बाद एक ही काम होगा, वो है safe shop, बाकी कोई काम नहीं होगा।
साथियों, उस टाइम मेरा टीम से 20 से 22 लोगों का टीम था। कितना लोगों का टीम था? 20 से 22 लोगों का टीम था। डिस्चार्ज का प्रोसेसिंग होते होते 53 का बना और महागुरु जी ने मेरे को मिस्टर नैन्सी विश्वास सर के पास भेज दिया। और मैं तो एक बात बोलना चाहूंगा साथियों, साथियों मेरे पिताजी बहुत कम उम्र में एक्सपायर कर गए थे, क्योंकि उस टाइम मैं 18 साल का था, जस्ट फौज में गया ही था। लेकिन साथियों महागुरु जी ने मेरे को कोलकाता में भेजा। बिजनेस करना मुझे आता नहीं था, लेकिन साथियों मेरे को बिजनेस को अंगुली में सिखाने वाला एक ही व्यक्ति है जिसकी बदौलत आज मैं यहाँ खड़ा हूं, उनका नाम है मिस्टर एन सी विश्वास सर। मैं चाहूंगा ऐसे ग्रेट मेंटर के लिए एक बार खड़ा होकर जोरदार तालियां, खड़ा होकर जोरदार तालियां बजा दीजिए दोस्त, क्योंकि जिन्होंने मेरे को काम को सिखाया। Thank you so much, thank you so much. क्योंकि साथियों महागुरु जी ने विश्वास सर के पास भेजा, विश्वास सर के पास मैं खिदिरपुर में आया और मैं खिदिरपुर में रह के इस काम को करना शुरुआत किया। 53 का टीम तो मेरा बना था, लेकिन साथियों वो टीम नहीं था, वो सेल्स था, क्योंकि मैंने लोगों को ज्वाइनिंग कराया था, मेरे को खुद को ही नहीं आता था तो मैं लोगों को संभालूंगा कैसे। साथियों मैंने दोबारा से यहाँ पे काम करना शुरुआत किया और काम करते चला गया। विश्वास सर ने मेरे को बताया जो टाइगर ऐसे करना है, ऐसे करना है, ऐसे करना है। मैंने ऐसे ऐसे करना शुरुआत किया, लेकिन साथियों मैं सारे काम तो कर रहा था, लेकिन फिर भी मेरे पास रिजल्ट नहीं आ रहा था। जानना चाहोगे क्यों? क्योंकि साथियों मैं रहने वाला वेस्ट बंगाल बांकुरा का था, कोलकाता में ना मेरा कोई जान था ना मेरा कोई पहचान था, अनजान सिटी था मेरे लिए कोलकाता। और कोलकाता में आके जब मैंने काम करना शुरुआत किया, लोगों को बात करते थे, लेकिन लोग उस टाइम क्या बोलते थे उल्टा, जिसको भी मैं अपरिचित लोगों को प्लान दिखाता हूं वो लोग मेरे को बोलता है, बोला शिशिर तू कहां से आया? मैं बोला बांकुरा से। बोला ये कंपनी का नाम मत लेना, तेरे को लोग मारेगा। और यहां तक लोगों ने फोल्डर भी प्लान भी नहीं देखा, फोल्डर को उठा के फेंक भी दिया। इतना भी बदमाश बदमाश लोग हमें मिला। लेकिन साथियों हमने कमिटमेंट लिया था, साला कुछ भी हो जाए मैं safe shop बिजनेस में सिर्फ नाम लिखने के लिए नहीं आया, मैं safe shop बिजनेस के अंदर इतिहास लिखने के लिए आया। और आज आपके सामने बताओ लिखा कि नहीं लिखा।
उनकी ओ मेरे सैया।
साथियों इसी बीच महागुरु जी के अंदर पास काउंसलिंग हुआ, आप लोगों ने डॉक्यूमेंट्री में देखा ही होगा। साथियों महागुरु जी ने एक बहुत अच्छा बात बोला था जिसकी बदौलत मेरी जिंदगी को बदला। मैं एक ही चीज का बताऊंगा। महागुरु जी ने एक संकल्प के लेने के लिए मेरे को बोला था, बोला शिशिर तुमने नौकरी छोड़ा, safe shop में ज्वाइन किया, अच्छी बात है, ये तुम्हारा डिसीजन है, लेकिन जिंदगी डिसीजन लेने से नहीं बनता है, जिंदगी संकल्प लेने से बनता है।
साथियों, उन्होंने मेरे को संकल्प की बात बोला और उन्होंने मैंने उनको सारे बातें बताया जो माँ गुरु जी मैं लोगों को प्लान बताता हूँ लेकिन लोग ज्वाइन नहीं करते। लेकिन सर ने मेरे को बोला, शिशिर अगर तू बता रहा है सच्चाई है तो आज के बाद एक काम कर, जीवन में कुछ ऐसे संकल्प मान ले जो इस काम को जब तक करूंगा नहीं खाना नहीं खाऊंगा। साथियों, मैंने संकल्प लिया था और आज सप्तमी मैम यहाँ पे नहीं है, लेकिन कभी भी आप पूछ सकते हो, विश्वास सर यहाँ खड़ा है, सर से कभी भी पूछ सकते हो, sisir kumar nayak, मैं ये नहीं बोलूंगा गुरुओं से लिया हुआ कमिटमेंट या संकल्प मैं हंड्रेड परसेंट किया, ये नहीं बोलूंगा, लेकिन मैं करने का प्रयास करता हूं। मैंने कमिटमेंट लिया था जो हर दिन मैं प्लान दिखाऊंगा। विकास पाल जी यहाँ सामने बैठा है, एक ही होटल में हम खाना खाने के लिए जाते थे, विकास पाल चला जाता था खाने के लिए, लेकिन sisir kumar nayak कभी खाना खाने के लिए गया नहीं है। जिस दिन रात को प्लान नहीं दिखाया, भूखा रात को सोया, और लगातार दस से बारह दिन लोग मेरे प्लान नहीं देखते थे। लोगों को रिक्वेस्ट करते थे, भाई तू प्लान देख ले। लोग बोलते थे ऐसे चीटिंगबाज वाला काम हम नहीं करेंगे। लेकिन साथियों, और चीटिंगबाज बोलते थे बहुत लोग, लोगों को ना सुनने के बाद उसका दिल में डर पैदा हो जाते हैं, उसको लगता है ऐसा काम और होने वाला नहीं है। लेकिन साथियों, हमने वो डर को पैदा नहीं किया, हमने मन के अंदर जिद को पैदा किया, साला आज तुम मना कर रहे हो, एक दिन ऐसे आएगा जो लाइन लगा के लोग हमारे साथ जुड़ेगा। और साथियों, मैंने उस दिन से टीम बनाना शुरू किया, कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा। देखते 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 आज दस हजार से ज्यादा लोग आज ऑल ओवर इंडिया के अंदर काम कर रहे हैं। बताओ टीम बना के नहीं बना, बताओ टीम बना कि नहीं बना? साथियों, एक संकल्प लेने से अगर जिंदगी बदलता है तो कितने ऐसे बब्बर से रहे जो आज बोलेगा सर मैं भी संकल्प लूंगा। कितने ऐसे बब्बर से रहे जो ये बोलेगा सर संकल्प मैं भी लूंगा। ऊपर वाले लेना चाहते हैं संकल्प, सर आप लोग लेना चाहते हैं संकल्प? दोस्त, जिसको DIAMOND SHIP चाहिए, जिसको बीबी को डोली में बैठाना है, एक बार खड़ा होकर साला संकल्प लो, एक बार खड़ा होकर संकल्प लो। जिसको अपनी बीवी से है प्यार, जो बैठना चाहते हैं साला डोली में, एक बार संकल्प लो, चाहे कुछ भी हो जाए, एक प्लान रोज दिखाऊंगा। कितना प्लान दिखाऊंगा? एक प्लान रोज दिखाऊंगा। साथियों, मैं पांच प्लान का बात नहीं कर रहा हूं, मैं sisir kumar nayak एक प्लान रोज दिखाने से DIAMOND बन गया, और मैं गारंटी देता हूं आप एक प्लान रोज कर दो, आप भी DIAMOND बन जाएंगे। दिखाएंगे आप एक प्लान, दिखाएंगे आप। साथियों, अगर एक प्लान रोज कितना, और अगर प्लान नहीं हुआ तो हेलो, अगर प्लान नहीं हुआ तो फिर क्या करेंगे साथियों? रियल में अगर DIAMOND SHIP खुद को चाहिए ना, उस दिन कुछ ना कुछ संकल्प बना के रखना, क्योंकि मैं आज आपको सच्चाई बोल रहा हूं सर। मैंने जो काम किया है मेरे गुरु लोगों ने देखा है। मैं मार्केट में काम किया, साला काम किया, आज भी कर रहा हूं और कमिटमेंट है। उम्र है 35, कितना है? 35। गुरु लोगों का इतना एज है, फिर भी इन लोग इतना मेहनत कर रहे हैं। मैं तो अपनी वचन दे के रखा हूं, ये फट्टा सिर्फ ओनली फॉर 25 मिनट का फट्टा है। कितना मिनट का फट्टा है? ये 25 मिनट के बाद ये सीधा रह जाएगा कहां पे? घर की अलमारी में। साला पहले भी फैसार था, आज भी फैसार है और कल भी फैसार रहेंगे, क्योंकि कोलकाता में लोग अभी ज्वाइन किया, थोड़ा सा ही किया दोस्त। कोलकाता का पॉपुलेशन 4.5 करोड़ है। गूगल में सर्च करना है, 1 करोड़ है, 1.5 करोड़ दिखाता है। वो उन लोगों का जिसका नाम पे आधार कार्ड है। और बहुत ऐसे उद्वास्तु है जो डबल है, 4.5 करोड़ कोलकाता का बासिंदा है। कितना है? और वेस्ट बंगाल का जोड़ दिया जाए तो करीब करीब 9 करोड़। ये आएंगे कहां? आएंगे कहां? लेकिन आएगा किसका टीम में? जो दिखाएगा रोज प्लान। एक देखा ना, देखा सकते हैं? तो साथियों रोज प्लान का संकल्प बना के रखे। मैंने भी संकल्प लिया था, मैंने आज भी संकल्प ले रहा हूं। और आज के समय को देखते हुए साथियों, मैं अपना फीलिंग्स तो मैंने आपको बता नहीं सकता हूं, जो DIAMOND बनने के बाद मैं क्या खुश हुआ। साथियों खुशी की अगर मैं बात करूं, मैं अपने आप में बड़ा खुशी ये मानता हूं, मेरे पिताजी को मैं नहीं देखा पाया, जो आज उसको स्टेज में कोलकाता जैसे शहर में लोगों को इतना बड़ा बेटा को सम्मान मिलेगा, लेकिन मैं खुश इस बात के हूं, मेरे पिताजी नहीं है, लेकिन मेरे मामी को मैंने देखा पाया, जो तुमने कोई नालायक को पैदा नहीं किया, साले तुमने लायक को पैदा करके दिया। यस या नो? मैं फकर महसूस करता हूं जब मेरी मां ने देखा है, यस बेटा को सम्मान मिला। साथियों मैंने अपनी बीबी को डोली में बैठाया। यस या नो? मैं पक्का बोल रहा हूं, मेरी वाइफ मेरे साथ में कोऑपरेट तो मेरे को बहुत किया, अगर मैं बोलना चाहूं तो खत्म ही नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि टीम नहीं था, बिजनेस नहीं था, लेकिन नौकरी छोड़ने की बात बोला तो उसने मना नहीं किया। और यहां तक मैं बता दूं, मैं रूबी बन गया था, उसके बाद मेरा मामी को पता लगा जो sisir kumar nayak नौकरी नहीं करता है।
मेरे किसी भी रिश्तेदार गांव वाले को पता ही नहीं था मैं फौज में हूं या मैं safe shop में हूं। उनको मालूम था ये अभी भी नौकरी कर रहा है, लेकिन मेरे वाइफ ने इतनी बड़ी सेक्रीफाइस किया। मैं रात को बारह बजे आऊं, रात को एक बजे आऊं, मैं ना आऊं तब भी डन है, से फोन करके बता दो मैं वर्क पे हूं। लेकिन साथियों, क्या से पत्नी लोग ही हमारे ऊपर सेक्रीफाइस करें या उनको भी साला कभी डोली में बैठा के चढ़ा दे। मैं आज अपने आप में गर्व महसूस करता हूं, मेरी सास ससुर तो धरती में नहीं है, लेकिन जब डोली में आ रहा था मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं उसने भी अपने दिल से एक बात जरूर बोला होगा, जो साला पति हो तो तुझ जैसे जो आज डोली में बैठा दिया। यस या नो? साथियों एक बात बताओ, अगर पेरेंट्स से, पेरेंट्स का अगर फकर हो जाए काम को करने के बाद जो मैंने लायक को जन्म दिया, और अगर बीवी हो और बीवी को अगर पता लग जाए साला मैंने लायक को शादी किया, इससे बुरा और क्या चाहिए? यस या नो?
हुई उनकी ओ मेरे सैया।
तो चाहते हैं आप, आपका भी पेरेंट्स हैं, आपका भी परिवार है। साथियों कम से कम खुद के लिए नहीं उनके लिए कर लेना, उनकी आंखों से आप पढ़ ले, पढ़ सकते हो कितना बड़ा काम है ये, कर सकते हैं आप। तो साथियों रही बात फीलिंग्स, परिवार वाले को आज दिखा दिया। यस, आज मेरी लड़का क्लास फोर में पढ़ता है, उसको अगर पेरेंट्स को इस प्रकार से सम्मान मिलेगा तो बताओ उसका भी माइंडसेट बढ़िया हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो जिन्होंने मुझे जन्म दिया वो खुश, जिसने मेरे को बीच में बिलीव करके शादी कर लिया वो खुश, और जिसको मैंने धरती में लाया वो भी खुश।
मैं फैन हुई उनकी ओ मेरे सैया सुपरस्टार।
यस या नो? तो बताओ दिल से सब सबको करना है कि नहीं करना है? साथियों ये डायरेक्ट दिल से है, क्योंकि दिल से अगर रिश्ता निभाना है तो इसको भी डायरेक्ट दिल से करना है, डायरेक्ट दिल से कर सकते हैं आप। तो रही बात साथियों कमिटमेंट, साथियों आज मैंने DIAMOND बना, ये मेरा लक्ष्य पूरा नहीं हुआ। हाँ एक चीज तो जरूर हुआ, क्योंकि शुरुआत में safe shop में ज्वाइन करने के बाद DIAMOND बनने का प्रयास तो हम लोग करते हैं, यस या नो? लोगों को बोलते हैं, बोला आप भी DIAMOND बन सकते हैं, लेकिन साथियों मैंने काम किया, मैंने DIAMOND बना, लेकिन साथियों मैंने DIAMOND सिर्फ अपनी दम पे नहीं बना, गुरु लोगों का कर्ज मैंने मिटाया DIAMOND बन के, लेकिन साथियों मैंने अपनी टीम की जाबाज हर जोरदार के लिए मैं बताना चाहूंगा साथियों, मैं अब DIAMOND बनने के बाद रुकने वाला नहीं हूं। आप बारी है साथियों इतिहास रचने की, क्योंकि मैंने अपने गुरुओं को बताया आज नवंबर महीना में मैं DIAMOND बन रहा हूं, लेकिन साथियों आज इतनी बड़ी साइंस सिटी ऑडिटोरियम के अंदर मैं आज कमिटमेंट लेके बता रहा हूं, अगले सात महीना के अंदर sisir nayak अपने आईडी पे डबल DIAMOND दिखा देगा।
सिर्फ ओनली फॉर सेवन महीना, सेवन मंथ में डबल DIAMOND। और मेरी गुरुदेव को मैंने बताया, जो सर अपने DIAMOND बनने का सिलसिला शुरुआत किया, अपने DIAMOND बनना शुरुआत किया, DIAMOND लोगों को बनाया। साथियों मेरा ये संकल्प है, ये फट्टा मैंने जैसे अभी उतार क्यों दिया, इसलिए उतार दिया ताकि साला 25 मिनट से ज्यादा ना हो। और ये आज ही रह गया DIAMOND शिप, आज ही शाम से मैं बनूंगा फेसर। जो भी नेटवर्क के अंदर DIAMOND बनना चाहता है, मेरी अगर कोई जरा सा भी सहयोग की आवश्यकता है, ये sisir nayak कमिटमेंट लेता है, जो आपको सहयोग करने के लिए मैं आपके सामने हूं और फील्ड में जाने के लिए तैयार हूं। और फील्ड में जाएंगे और इतिहास भी लिखेंगे। और साथ साथ में ये मेरा एक कमिटमेंट है, 2023 की सूरज डूबने से पहले अपनी यू का पोजीशन से साले 10 DIAMOND बना के दिखाऊंगा। दस, 10 DIAMOND बनाएंगे 2023 के अंदर। तो बनना चाहते हैं आप DIAMOND? तो साथियों आज ज्यादा वक्त हम नहीं लेंगे क्योंकि काफी सारे रिकॉग्नाइज है, लेकिन एक बात जरूर बताना चाहूंगा, आज का प्रोग्राम में अगर कुछ भी अच्छा लगा हो, क्षमा पाठक मैम का सिक्योरिटी देख के, sisir nayak का रिकॉग्निशन देख के, कुछ भी अगर दिल में बना आग, तो ले लीजिए एक संकल्प, जो कुछ भी हो जाए बिना प्लान में घर नहीं जाऊंगा या बिना प्लान में खाना। आप नोट डाउन कर लेना, अगला 1 से 1.5 साल के भीतर DIAMOND शिप आपकी इंतजार कर रहा है। कर सकते हैं आप? तो साथियों मैं यहाँ पे अपनी वाक्यों को विराम देना चाहूंगा। हमेशा DIAMOND बनने की मोटिवेट मूड में बना के रखना है, खुद का सेल्फ इमेज को हाई रखना है और बड़ा काम करने के लिए बार बार विजुलाइज करना है। तो मैं एक ही बात बोलना चाहूंगा, अपनी जगह पर खड़ा होकर एक बार दिल से आपकी सपना, आपके संकल्प के ऊपर बात करके साथियों एक बार खड़ा होके एक साथ अपनी मुट्ठी को बांध के एक बार आप जरूर बोले चिल्ला के, इस सबकॉन्शियस माइंड से विश्व ब्रह्मांड को ये मैसेज जाना चाहिए, ये व्यक्ति बनना क्या चाहता है, क्या बोल सकते हैं आप? तो साथियों एक बार खड़ा होकर मुट्ठी बांध के बोलो, I am a DIAMOND, I am a DIAMOND, I am a DIAMOND.
Diamond! Diamond! Diamond!
Thank you so much, wish you all the best and go DIAMOND.
Diamond! एक बार जोरदार तालियां हमारे sisir kumar nayak sir के लिए, जोरदार तालियां हाथ ऊपर करके।
Thank you so much, thank you so much, thank you so much, thank you so much.